Hello friends and dear students, आज हम डिस्कस करेंगे model question paper of pathophysiology course code BP two zero four T, जो कि हमारे B Pharm second semester first year students के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। इस वीडियो में जो हम Model Question Paper आपके सामने रख रहे हैं वो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के लेटेस्ट Examination पैटर्न और लेटेस्ट सिलेबस के ऊपर बेस्ड है। यानी आप भारतवर्ष की किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, कुछ इसी प्रकार का प्रश्न पत्र आपको देखने को मिल सकता है। दूसरी जो जरूरी चीज़ है वो ये है कि इस प्रश्न पत्र में जो भी प्रश्न हम आपके सामने रख रहे हैं ये सभी प्रश्न previous years में विभिन्न यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा पूछे जा चुके हैं, यानी ये सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में जाने से पहले कम से कम एक बार आपको इन सभी प्रश्नों को जरूर हल करके देख लेना चाहिए। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा हमने पहले कहा सभी मॉडल क्वेश्चन पेपर्स में कि जो हमारा पेपर है वो टोटल तीन सेक्शंस में बटा होता है इस पर फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसको हल करने के लिए आपको टोटल थ्री आवर्स का समय मिलता है। टोटल सेवेंटी फाइव मार्क्स का ये पेपर होता है। तीनों ही सेक्शन आपको सॉल्व करने होते हैं। जो सेक्शन ए होता है हमारा, उसमें वेरी और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं। कई बार शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के साथ ही साथ ऑप्शनल टाइप के क्वेश्चंस, जिसमें आपको मल्टीपल चॉइस देखने को मिल सकती है, या फिर fill in the blanks, true and false, match the following जैसे क्वेश्चंस भी देखने को मिल सकते हैं। बट जनरली यहाँ पर हमें very short answer type questions देखने को मिलते हैं, यानी हमको ब्रीफ में इनका आंसर करना होता है। टोटल टेन क्वेश्चंस होते हैं दो नंबर के और ट्वेंटी मार्क्स का ये पूरा सेक्शन होता है। यहाँ पे सभी क्वेश्चन हमें सॉल्व करने होते हैं, यहाँ पे किसी तरीके का कोई क्वेश्चन हम छोड़ नहीं सकते हैं। चलिए, तो सबसे पहला प्रश्न है हमारा, define cellular adaptation, hypertrophy and anaemia. Cellular adaptation, cell की ऐसी कंडीशंस होती हैं हमारे शरीर में, ऐसी एक आप कह सकते हो होम्योस्टेसिस को मेंटेन करने की एक तरीका है, जहां पर जब भी सेल को लगता है कि कोई दूसरा जो एडवर्स एनवायरनमेंट हो रहा है, कोई एडवर्स इफेक्ट्स हो रहे हैं, या फिर कोई स्टिमुलाई आ रहा है जिसकी प्रेजेंस में जो सेल है वो अपने अंदर कुछ चेंजेस करती है होम्योस्टेसिस को मेंटेन करने के लिए, या किसी भी बायोकेमिकल प्रोसेस को वापस से मेंटेन करने के लिए सेल अपने आप में एडॉप्टेशंस लेकर के आती है, उसको उस रिस्पॉन्स के खिलाफ काम करती है, उसी को बोलते हैं सेलुलर एडाप्टेशन। जैसे कि हम कह सकते हैं लगभग पांच तरीके के होते हैं, कुछ किताबों में चार ही तरीके का, जनरली इसे पांच तरीके का हम मानते हैं। सबसे पहला हमारा होता है हाइपरट्रॉफी, जो कि यहाँ पे भी लिखा हुआ है। हाइपरट्रॉफी का मतलब है किसी भी स्टिमुलाई या किसी भी एडवर्स एनवायरनमेंट के दौरान हमारी जो सेल है उसकी साइज इंक्रीज होने लगती है, वो अपने आप को उसकी जो साइज है सेल की वो इंक्रीज करती है, जबकि नंबर ऑफ सेल्स नहीं बढ़ते। साइज बढ़ने की वजह से, सेलुलर साइज बढ़ने की वजह से जो अफेक्टेड ऑर्गन्स हैं उनकी भी साइज क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, उसे कहते हैं हाइपरट्रॉफी। दूसरा होता है हमारा हाइपरप्लेसिया। हाइपरप्लेसिया में जो सेल की साइज तो नहीं बढ़ती लेकिन सेल के नंबर बढ़ने लगते हैं, यानी जो सेल्स की कैपेबिलिटी है डिवाइडिंग होने की या डिवाइड होने की, वो उसको आप फायदा उठा करके अपनी संख्या में बदलाव करने लगता है और उन सेल की संख्या बढ़ने लगती है। सेल की संख्या बढ़ने की वजह से भी जो हमारा अफेक्टेड ऑर्गन है उसकी भी साइज क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, तो इसे क्या कहते हैं, हाइपरप्लेसिया। तीसरा होता है हमारा एट्रोफी। एट्रोफी में क्या होता है कि जो नंबर ऑफ सॉरी जो साइज ऑफ, साइज और नंबर दोनों, साइज और नंबर जो है सेल की, उसकी संख्या में कमी आने लगती है और जिसकी वजह से जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है होल ऑर्गन की वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। उस कंडीशन को कहते हैं एट्रोफी। अगला है हमारा मेटाप्लेसिया। मेटाप्लेसिया में जो डिफरेंट सेल टाइप्स हैं वो रिवर्सिबली एक दूसरे में क्या होने लगते हैं, चेंज होने लगते हैं due to the chronic irritation. और पांचवा है हमारा डिस्प्लेसिया, जहां पर एबनॉर्मल सेल्स का प्रेजेंस जो है वो हमें देखने को मिलता है। तो ये है हमारा सेलुलर एडाप्टेशन। हाइपरट्रॉफी अभी हमने बताया कि जब इंक्रीज होती है सेल की साइज में जबकि नई सेल्स का बनना नहीं शुरू होता, उसी को क्या बोलते हैं, हाइपरट्रॉफी, जिसकी वजह से अफेक्टेड ऑर्गन की सेल, सॉरी, अफेक्टेड ऑर्गन का जो साइज है वो बढ़ जाता है। और ये कब होता है, जब भी एडवर्स एनवायरनमेंट या कोई स्टिमुलाई जो है वो सेल को हमें मिलता है। नेक्स्ट एनीमिया। एनीमिया हम सभी जानते हैं बहुत ही एक जनरल सा टर्म है। जब आपके शरीर के अंदर आरबीसीज, हीमोग्लोबिन या ब्लड सिंपल कह सकते हैं, जब उसकी कमी होने लगती है, नॉर्मल लेवल से ये सभी चीज़ें कम हो जाती हैं, तो उस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, अनीमिया बोलते हैं। Next question is define angiogenesis, haemophilia and neoplasm. देखिए एंजिनोजेनेसिस का मतलब है कि फॉर्मेशन ऑफ जो हमारी वेसल्स हैं, न्यू ब्लड वेसल्स, उनका फॉर्मेशन। ये होता है कि माइग्रेशन, ग्रोथ और डिफरेंशिएशन ऑफ इंडोथीलियल सेल्स शुरू होती है, जिसकी वजह से जो, जो सेल वॉल की इनसाइड है वहां पर, सॉरी, जो ब्लड वेसल्स हैं उनके इनसाइड में जो इंडोथीलियल सेल्स हैं वहां पर माइग्रेशन, ग्रोथ और डिफरेंशिएशन हो रहा है, जिसकी वजह से नई नई ब्लड वेसल्स जो है वो बनना शुरू हो जा रही हैं। And that condition is known as angiogenesis. Next is haemophilia. Haemophilia एक ऐसी कंडीशन है, आप कह सकते हैं जीन में म्यूटेशन होने की वजह से या ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स के कम होने की वजह से जब किसी व्यक्ति को चोट लगती है, कोई घाव हो जाता है, तो जो ब्लड का बहना है, है वो अपने आप क्लॉट नहीं बनता और ब्लड ज़्यादा देर तक बहता रहता है। That condition is known as haemophilia. छोटे मोटे कट में भी खून ज़्यादा देर तक बहता रहता है, that condition is known as haemophilia. Next is neoplasm. Neoplasm ऐसी कंडीशन है जो सेल है वो अन आ, क्या नाम है, कंट्रोलेबल डिवाइड हो रही है, कोई टिश्यू जो है वो एक्स्ट्रा बन रहा है या टिश्यू का जो मास है वो बन रहा है due to the faster division और नए प्रकार के एबनॉर्मल सेल्स का जनरेशन हो रहा है, that condition is known as neoplasm. कई बार इसको कैंसरस या नॉन कैंसरस यानी कि बेनाइन भी हो सकता है, मैलिग्नेंट भी होता है। बेनाइन मतलब बेनाइन ट्यूमर बनते हैं, कहने का मतलब कि जो कैंसरस ट्यूमर नहीं है, वैसे भी ट्यूमर्स बनते हैं नियोप्लाज्म की वजह से, या फिर कई बार कैंसरस मैलिग्नेंट टिश्यूज के, के फॉर्मेशन की वजह से भी ऐसा होता है, यानी कैंसरस और नॉन कैंसरस दोनों हो सकता है। Next question is describe myocardial infarction in brief. Myocardial infarction को हम ये सिंपल कह सकते हैं कि जो हमारा हार्ट की आर्टरीज है उसमें ब्लॉकेज हो जाती है, जिसकी वजह से हार्ट को जो ब्लड फ्लो पहुंचना चाहिए, जितना पहुंचना चाहिए, ब्लड जितना पहुंचना चाहिए उतना पहुंच नहीं रहा, और इसकी वजह से टाइटनेस होने लगती है चेस्ट में, ऐसा लगता है कि टाइट हो गया है, बहुत ज़्यादा प्रेशर लग रहा है।
चेस्ट में प्रेशर आ जाता है, चेस्ट में जो हार्ट का एरिया है वहाँ पर आपको पेन होता है, आपके जॉ जो है वो जकड़ जाते हैं, आपको ब्रीथ जो आप जो सांस ले रहे हैं वो बहुत छोटी-छोटी होने लगती है, यानी लंबी लंबी सांसों की जगह आप छोटी-छोटी सांसें लेना शुरू कर देते हैं, बहुत सारा पसीना आता है, नोजिया लगती है यानी वोमिट जैसा लगता है, वोमिटिंग भी हो सकती है और एंजाइटी इत्यादि होती है। That condition is known as myocardial infarction. और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि ब्लड की सप्लाई हार्ट को जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं हो रही। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी के अंदर जुड़ा हुआ, what are the morphological changes in reversibly injured cell during hypoxia. दो तरीके की सेल इंजरी होती है, एक तो रिवर्सिबल जिसमें हमारी जो सेल है वो वापस अपने आप को ठीक करके पहले जैसे हो जाती है, और एक इरिवर्सिबल जिसमें वो पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है। तो जब हाइपोक्सिया हो रहा है, हाइपोक्सिया मतलब जब आपके शरीर के अंदर, अ, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, that condition is hypoxia. तो इसमें जो आपका, अ, कंडीशंस में जो भी चीज़ें चेंजेस होंगे, जनरली जो चेंजेस होंगे वो ये होगा कि जो सेलुलर एटीपी का जनरेशन है वो कम हो जाएगा, इंट्रासेलुलर जो पीएच है वो रिड्यूस हो जाता है, प्रोटीन सिंथेसिस रिड्यूस हो जाती है, यानी माइटो, अ, जितनी भी मेटाबॉलिज्म है वो तो बहुत ही कम हो जाती है। These are the morphological changes. साथ ही साथ क्योंकि ये भी, ये जो कंडीशन है इसमें सेलुलर एडाप्टेशन की बातें शुरू हो जाती हैं और हाइपरट्रॉफी यानी कि स्क्रीन जो हमारी ब्लड सेल्स हैं जो कि ऑक्सीजन को कैरी कर रही हैं उनकी साइज में बढ़ोतरी होती है। साथ ही साथ हाइपरप्लेसिया भी हो सकता है जहां पे, अ, नंबर ऑफ सेल्स का भी इंक्रीज करता है ताकि ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो है वो बढ़ जाए। तो ये सारे चेंजेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। Sign and symptoms of leprosy, typhoid, syphilis and tuberculosis, ये सभी बीमारियां हैं, काफ़ी सारे आपके सिलेबस में बीमारियां हैं जिनका आपको साइन एंड सिम्टम मालूम होना चाहिए। तो सबसे पहले हमारा लेप्रोसी, लेप्रोसी जो है वो एक बैक्टीरियल प्रॉब्लम है, टाइफाइड भी और इस तरीके से सिफेलिस और ये सभी, ये सभी बैक्टीरियल प्रॉब्लम्स हैं। और इसमें होता क्या है कि जो हम, हमारी स्किन है उस पर डिसकलर पैचेस बनने लगते हैं, छोटे-छोटे पैचेस बनना शुरू हो जाते हैं जहाँ पे डिसकलराइजेशन होता है, यानी आपकी स्किन के कलर से अलग थोड़ा सा वाइटिश कलर के पैचेस देखने को मिलते हैं, फ्लैट और बहुत सारे नंबर्स में देखने को मिलते हैं, लाइटर स्किन वहाँ पर हो जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर कई बार नोड्यूल्स बनने लगते हैं, कुछ ग्रोथ्स होने लगती हैं स्किन के ऊपर, थिक और स्टफी ड्राई स्किन देखने को मिलती है, कुछ पेनलेस एल्सर्स बनते हैं या फिर छाले पड़ जाते हैं पैरों इत्यादि में। धीरे धीरे जो है, अ, पेनलेस स्वेलिंग शुरू होती है, लम्प्स बनते हैं फेस में और ईयर लोब्स इत्यादि में, और धीरे धीरे आईब्रो और आई लैसेस इत्यादि गायब होने लगती हैं और जो स्किन है वो गलना शुरू हो जाती है। That condition is known as leprosy. Next one is typhoid. Typhoid जो है उसमें बहुत सारा हम सबको मालूम है, बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम है। फीवर शुरू होता है स्लो, धीरे धीरे फीवर स्टार्टिंग में स्लो रहता है, धीरे धीरे वो बढ़ने लगता है दिन पर दिन, और कई बार 104.9 फ़ारेनहाइट या फिर 40.5 डिग्री सेल्सियस तक भी हाई, अ, टेम्परेचर में ये जा सकता है। इसमें बहुत सारा सरदर्द होता है, शरीर में कम वीकनेस आती है, फटीक लगता है, आप थके हुए अपने आप को महसूस करते हैं, मसल में एक शुरू हो जाता है, मसल में दर्द होते हैं, स्वेटिंग बहुत सारा आपको पसीना निकलता है, ड्राई कफ हो जाता है और भूख और वेट दोनों का ही लॉस शुरू हो जाता है, स्टमक पे पेन होता है। ये सारे सिम्टम्स हैं हमारे टाइफाइड के। Next is syphilis. Syphilis जो है वो आप कह सकते हो कि दो तरीके से प्रॉब्लम है, एक तो जेनाइटल एरिया की या माउथ में। माउथ और जेनाइटल एरियाज में ढेर तरीके के कुछ दाने, कुछ खुजलियाँ या रैशेज या फिर आप कह सकते हैं छोटे-छोटे छाले इत्यादि जो है वो बनना शुरू हो जाते हैं। इसमें जब किसी व्यक्ति को सिफिलिस से प्रॉब्लम शुरू होती है तो उसका हेयर लॉस होता है, उसके जो मसल्स हैं उसमें उसको दर्द होता है, फीवर भी आता है, कई बार जो है जो गला है वो बैठ जाता है और लिम्फ नोड इत्यादि जो है वो स्वेलो हो जाती हैं, स्वेलन हो जाती है, खुजली इत्यादि होती है जेनाइटल एरियाज़ में, माउथ एरियाज़ में, तो उसी को क्या बोलते हैं, सिफेलिस का एक सिम्टम आप कह सकते हैं। Next is tuberculosis. Tuberculosis को टीबी भी हम लोग बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, और ये अगर किसी व्यक्ति को सबसे बड़ा सिम्टम इसका ये है कि अगर तीन मंथ या उस सॉरी तीन वीक या उससे ज़्यादा समय से खांसी आ रही है, लगातार खांसी आ रही है, कई बार खांसी में ब्लड भी आ रहा है या कफ ढेर सारा मात्रा में म्यूकस बाहर निकल रहा है, चेस्ट में पेन हो रहा है, या फिर जब भी सांस ले रहे हैं या खांस रहे हैं तो दर्द का एहसास हो रहा है और ढेर सारी मात्रा में आ, मतलब बहुत तेज़ी से जो है वेट लॉस होता है, फीवर आता है, फटीक होता है, मतलब थक जाता है व्यक्ति, और कई बार जो है चिल्स, ठंडी जैसे लग करके बुखार आता है। तो ये सारी कंडीशंस जो है वो ट्यूबरक्लोसिस के के साइंस साइंस एंड सिम्टम्स के अंतर्गत आती हैं। साइंस एंड सिम्टम्स आपको बताना था, कॉजेटिव एजेंट यहाँ नहीं बताना है, नहीं तो वो आप चाहें तो इन सभी बैक्टीरियाज के नाम भी लिख सकते हैं, जैसे ट्यूबरक्लोसिस है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस है, ये सिफिलिस है, ये सारा चीज़ आप यहाँ पर लिख सकते हैं। सल्मोनेला टाइफिस है, टाइफाइड होता है, ये सब आप यहाँ पे लिख सकते हैं। Next, what are two types of feedback system. Feedback mechanism जिसको हम लोग बोलते हैं या फीडबैक सिस्टम जो हमारे शरीर का है वो फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन सिस्टम है किसी भी लिविंग बॉडी के अंदर, जो कि बॉडी को किसी भी कंडीशन, किसी भी आप कह सकते हैं अनफेवरेबल कंडीशन से या जो भी चेंजेस हो रहे हैं लगातार शरीर के अंदर, उन सबसे उसको नॉर्मल जो इंटेंडेड स्टेट है या फिर जो होम्योस्टेसिस है, नॉर्मल होम्योस्टेसिस, वहां पर वापस लेकर के आती है। That is known as feedback mechanism. ये दो तरीके की होती है, अगर आप कह सकते हैं तो एक पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म है, एक निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म है। जब कोई चीज़ जो है आ, आ, क्या नाम है बन रही है और उसके पॉजिटिविटी की वजह से वो वापस से होम्योस्टेसिस में मेंटेन हो रहा है तो उसे हम लोग पॉजिटिव फीडबैक में बोलते हैं। कई बार बहुत ज़्यादा बन जाता है, ज़्यादा बनने लगता है, तब उस कंडीशन में निगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म जो है वो हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पे दो टाइप्स जो है वो positive and negative feedback mechanism है। जैसे एग्जांपल आप ले सकते हो, जब आप लोग ढेर सारी मात्रा में खाना खा रहे हैं तो ग्लूकोज ढेर सारी मात्रा में बन रहा है और जो वो ग्लूकोज हमारे ब्लड में ढेर सारी मात्रा में पहुंच रहा है तो उसके बाद ग्लाइकोलिसिस शुरू होती है, बट जो ढेर सारी मात्रा में और ग्लूकोज है जिसकी जरूरत हमें एटीपी प्रोडक्शन में नहीं है, उसे हम लोग ग्लाइकोजन में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं इंसुलिन की मदद से। कई बार क्या होता है, उल्टा है, जब आपके शरीर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है, ग्लूकोज अब नहीं है, तो जो ग्लाइकोजन है वो वापस से टूटता है ग्लूकागॉन की प्रेजेंस में और ग्लूकोज आपको मिलता है। तो that is known as feedback कि जब आपके शरीर में ज़्यादा हो गया तो उसको भी मेंटेन किया, कम हो गया तो उसको भी मेंटेन किया, that is known as feedback system. Next, what do you understand by ulcerative colitis and jaundice? Ulcerative colitis नाम से बता रहा है, अल्सरेटिव यानी अल्सर होने की वजह से कोलन में आइटिस जहां भी लगा उसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन। कोलन में या फिर आपके जीआई ट्रैक में क्या हो जा रही है, इन्फ्लामेशन हो रहा है, that is known as ulcerative colitis. कहने का मतलब यहां पर ये एक इन्फ्लामेटरी बाउल डिसीज है जो कि इन्फ्लामेशन और अल्सर या फिर छाले जो हैं वो बनाती है डाइजेस्टिव ट्रैक के अंदर। ये जो अल्सरेटिव कोलाइटिस है वो जो आपकी लार्ज इंटेस्टाइन है, खास करके कोलन और रेक्टम, उसकी जो इनर मोस्ट लाइनिंग है उस पर छाले इत्यादि पैदा करती है और जिसकी वजह से धीरे-धीरे आपको दर्द, पेन और अपच इत्यादि जो है वो होने लगता है। आप कह सकते हैं कि ये तुरंत नहीं शुरू होता है, इसके जो सिम्टम्स हैं वो धीरे-धीरे डेवलप करते हैं समय के साथ, और कई बार जो है देखने को मिलता है कि ये जनरली जल्दी पता नहीं चलता। That is known as ulcerative colitis. अगला है हमारा जॉन्डिस। जॉन्डिस जो है वो भी एक कॉमन टर्म है, एक बीमारी है। जब हम लोग देखते हैं कि हमारे शरीर के अंदर बिलीरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है, हाइपर बिलीरुबिनिया जैसी कंडीशन होने लगती है। कहने का मतलब जो स्किन है उसमें आपको थोड़ा सा येलो कलर की हो जाएगी, जो आईज हैं वो येलो कलर की हो जाएंगी, म्यूकस मेम्ब्रेन जो है वो भी येलो कलर का हो जाता है, और एक येलो ऑरेंज कलर का पिगमेंट जो बिलीरुबिन है उसकी मात्रा आपके शरीर के अंदर बढ़ जाती है। नॉर्मली बिलीरुबिन की जो मात्रा होती है शरीर में वो एक मिलीग्राम पर मिली डेसीलीटर के करीब करीब होती है, बट ये जो है मात्रा बढ़ जाए, बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, एक के ऊपर निकल जाए, तो उसी को हम लोग बोलते हैं जॉन्डिस की कंडीशन जो है वो बन रही है। जॉन्डिस के बहुत सारे कॉजेज हो सकते हैं, जैसे कि हेपेटाइटिस हो सकता है इसका, आ, आपके गॉल स्टोन है या ट्यूमर्स हैं, या आपका लीवर जो है वो सही से काम नहीं कर रहा है, ऐसी कंडीशंस में जॉन्डिस जो है वो होने लगती है। जॉन्डिस को बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट की बहुत ज़रूरत नहीं पड़ती, यहाँ पे प्रिवेंशन की ज़रूरत पड़ती है। जॉन्डिस के केसेस में हम लोग कोशिश करते हैं कि ढेर सारा फ्लूइड लें, जैसे कि गन्ने का रस इत्यादि आप पी सकते हैं, गुड़ इत्यादि आप खा सकते हैं। साथ ही साथ जो है जो ऑयली फूड है, जो मसालेदार फूड है, उसको खाने से रोक करके भी जॉन्डिस को कन, कन, क्या नाम है कंट्रोल किया जाता है। Next question is discuss the role of xanthine oxidase in the development of gout and give a short note on Graves disease. देखिए जो गाउट है वो कंडीशन होती है ऐसी जब आपके शरीर में ढेर सारी मात्रा में प्रोटीन जा रहा है और प्रोटीन के टूटने पर यूरिक एसिड बन रहा है और दैट यूरिक एसिड जो है वो डिपॉजिट हो जा रहा है आपके आ, क्या नाम है जोड़ों में, जैसे घुटने का जोड़ है, आपकी उंगलियों के जोड़ है वहाँ पर, और जिसकी वजह से आपको ढेर सारा पेन दर्द हो रहा है क्योंकि वो उसको घर्षण घर्षण पैदा कर रहा है और जिसकी वजह से दर्द होता है। लेकिन जैंथीन ऑक्सीडेज का इसमें क्या रोल है? जो हमारा लीवर है जब वो डैमेज होता है तो जैंथीन ऑक्सीडेज रिलीज होता है ब्लड में, और जो जेंथिन ऑक्साइड है वही लीवर डैमेज को पता करने का ब्लड ऐसे हम लोग करते हैं तो उससे ये पता भी चल जाता है। जेंथिन ऑक्सीडेज जो है वो मेटाबॉलिक पाथवे है, यूरिक एसिड फॉर्मेशन में मदद करता है और अगर यूरिक एसिड ज़्यादा बनेगी तो फिर गाउट होना अपने आप ही पॉसिबल होता है। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं कि जेंथिन ऑक्सीडेज का जो है ये रोल है। जो जेंथिन ऑक्सीडेज का जो इनिबिटर है एलो, एलोप्यूरिनॉल, वो हम लोग यूज करते हैं for the treatment of this type of gout. Next दूसरा क्वेश्चन जो इसमें जुड़ा हुआ है, it is, it is, uh, give a short note on Graves disease. Grave disease को हम लोग, uh, सिंपल टर्मों से हाइपरथायरॉयडिज्म भी कह सकते हैं। ये एक ऐसी इम्यून, uh, सिस्टम डिसऑर्डर है जिसमें आपके शरीर के अंदर थायराइड हार्मोन्स की मात्रा जो है वो बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा उसका प्रोडक्शन होता है। हाइपरथायरॉयडिज्म इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं। ये एक कॉमन कॉज है जहां पर आप देखते हैं कि जो आपकी, अ, जो बॉडी है उसमें ढेर सारी मात्रा में थायराइड पैदा हो रहा है, जिसकी वजह से मेटाबॉलिक, बेसिक मेटाबॉलिक रेट जो है शरीर का वो बढ़ जाता है और, अ, ढेर सारी जो है दिक्कतें आती है, जैसे कि आपकी बॉडी का वेट बढ़ने लगता है, आपको, अ, जो श-, अ, आपकी ब्रीथ है वो शॉर्टनेस होने लगती है, आप जल्दी थकना शुरू कर जाते हैं, इस तरीके की कंडीशंस होती हैं। That is known as Graves disease. Next is differentiate between metastatic and, uh, dystrophic calcification. Calcification मतलब कैल्शियम का बनना। देखिए या दो तरीके का जो आपने, अ, अ, देख रहे हैं, अ, हाइपर कैल्शियमिया, यहाँ पर आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की मात्रा जो है वो बढ़ जाती है, और जो मेटास्टैटिक टाइप का होता है उस, उसको हम लोग एक प्रकार का हाइपर कैल्शियमिया बोल रहे हैं, जो कि कैल्शियम को डिपॉजिट करता है जो प्रीवियसली नॉर्मल टिश्यूज हैं, जबकि जो हमारा डायस्टेफिक, अ, टाइप का है इसमें प्रीवियसली जो डैमेज टिश्यूज हैं उसमें हाइपर कैल्शियमिया होने की वजह से ये बनता है। हाई, अ, डायस्टोफिक कैल-, अ, कैल्सिफिकेशन जो होता है वो इंजर्ड और नेक्रोटिक जो टिश्यूज होते हैं नॉर्मल सीरम कैल्शियम लेवल को इंक्रीज करने के लिए वहां पे आता है। जैसे कि कुछ आपका कंडीशन है जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस है, एब्सेसिस है, आपका हाइड्रेटेड डिसीज है, इन डिसीजेज में हमें डिस्ट्रोफिक कैल्सिफिकेशन जो है वो होते हुए दिख रहा है। Next question is define chemotaxis. काफ़ी सारे टर्म्स हैं तो एक एक लेके चलते हैं। सबसे पहला हमारा कीमोटैक्सिस। कीमोटैक्सिस है जब कोई एक ऑर्गन या पूरी इंटायरिटी जो है वो किसी केमिकल स्टिमुलस की वजह से मूवमेंट उसमें होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, कीमोटैक्सिस बोलते हैं। जैसे कि कुछ सोमैटिक सेल्स हैं, बैक्टीरिया है, या कोई सिंगल सेल या मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो कि अपना मूवमेंट करता है किसी सर्टेन केमिकल में, अपने इन्वायरमेंट, अ, सॉरी इनके इन्वायरमेंट में किसी सर्टेन केमिकल की वजह से, उसी को क्या बोलते हैं, कीमोटैक्सिस बोलते हैं। नेक्स्ट इज, अ, साइजोफ्रेनिया। साइजोफ्रेनिया जो है वो सी-, सीरियस मेंटल डिसऑर्डर है, जहां पर कोई व्यक्ति जो रियलिटी में है, जो रियलिटी है, जो हमारे आसपास का सच है, उसको पहचानने में उसको दिक्कत होती है, यानी वो रियलिटी को एबनॉर्मली जो है वो इंटरप्रिटेट कर रहा होता है। कहने का मतलब यहाँ पर उसे हेलोसिनेशंस होते हैं, यानी कि कुछ, अ, ऐसी चीज़ें वो देख रहा है, सुन रहा है या महसूस कर रहा है जो कि एक्चुअली वे है ही नहीं।
इसके साथ ही साथ वहाँ पर आ, कुछ उसको आ, बहुत अजीबोगरीब वो सोच रहा है, हरकतें कर रहा है, या उसका जो बिहेवियर है, जो डेली लाइफ को जीने के लिए जो फंक्शंस हैं वो सही से नहीं कर पा रहा है, और आ, कह सकते हैं आप कि वो नॉर्मल व्यक्तियों जैसा उसका जो पूरा व्यवहार है वो सही नहीं है। इस तरीके की कंडीशन को ही साइजोफ्रेनिया के नाम से जानते हैं। Next is stroke. Stroke जो है उसे हम लोग आइसेमिक स्ट्रोक भी बोल सकते हैं। इसमें ब्लड सप्लाई जो है, जो ब्रेन का पार्ट है उस तक पहुंचने में इंटरप्ट होता है या फिर रिड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से ब्रेन टिश्यूज़ को जो ऑक्सीजन की सप्लाई है, जो न्यूट्रिशंस की सप्लाई है वो कम पहुंचती है, और ऐसी कंडीशन को हम लोग स्ट्रोक बोलते हैं। ऐसी कंडीशन में जो ब्रेन सेल्स हैं वो धीरे-धीरे मरना शुरू कर जाती हैं, और स्ट्रोक को हम एक मेडिकल इमरजेंसी के रूप में लेते हैं, क्योंकि अगर जल्द से जल्द ब्रेन तक ब्लड सप्लाई और ऑक्सीजन की सप्लाई सही से नहीं पहुँची तो फिर अदर कॉम्प्लिकेशंस पूरे शरीर में शुरू हो जाता है, क्योंकि हमें सबको मालूम है कि ब्रेन जो है वो हमारे शरीर का आप कह सकते हैं ड्राइवर है, यानी वही सब कुछ कंट्रोल कर रहा है। अगर वो गड़बड़ होगा तो काफ़ी चीज़ें जो है वो गड़बड़ हो सकती हैं। That condition is known as stroke. Next is haemorrhage. Haemorrhage जो है वो एक कॉमन टर्म है जो कि उस समय हम लोग यूज़ करते हैं जबकि आपकी डैमेज ब्लड वेसल्स, आपके शरीर के अंदर की जो ब्लड वेसल्स हैं वो डैमेज हो जाए, जिससे ब्लीडिंग शुरू हो जाए, खून का बहना शुरू हो जाए आपके शरीर के अंदर ही, that condition is known as haemorrhage. Haemorrhage को कई प्रकार आ, हम ये भी कह सकते हैं आउटसाइड भी जो ब्लड आपकी स्किन कट गई या घाव लग गया और ब्लड बह रहा है उसको भी हीमोरेज में रख सकते हैं, बट जनरली ये टर्म जो है वो डैमेज ब्लड वेसल से ब्लीडिंग होने की कंडीशन को ही हम लोग हीमोरेज के नाम से जानते हैं। Next is what are the characteristic feature of acute inflammation. Acute inflammation मतलब थोड़े समय के लिए किसी भी जगह पे जहाँ पे चोट लगी है या जहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स हुई हैं, जिसकी वजह से लोकल आपकी जगह पर एडिमा हो रहा है, वहाँ पे सूजन हो रही है, वहाँ पर रेडनेस हो रहा है, थोड़ा सा वो खींच गई है, टेंडरनेस हो रही है, मतलब वहाँ पे पेन है, या फिर उस जगह का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज कर रहा है, या फिर जो फंक्शन है वो क्या हो रहा है, रिस्ट्रिक्ट हो रहा है, जिसकी वजह से वहाँ पर सूजन हो रही है, दर्द हो रहा है, रेडनेस हो रही है, इचिंग हो रही है, आपको अनप्लीजेंट फीलिंग जो है वहाँ पर आ रही है। अगर जो है एक्सेसिव मात्रा में ल्यूकोसाइट एकुमुलेशन हो जाता है, जब भी चोट लगती है या कोई अगले रिस्पॉन्स की वजह से आपको, तो वहाँ पर ल्यूको, ल्यूकोसाइट्स जो सेल्स होती हैं उनका एकुमुलेशन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हार्ड हो जाती है वो स्किन या फिर वहाँ पे सूजन आती है। That condition is known as acute inflammation. This is the section A, और इसके सभी क्वेश्चंस को ब्रीफ में आंसर कैसे आप करेंगे वो भी मैंने बताने की कोशिश की। अब आते हैं बड़े वाले क्वेश्चंस की तरफ, दैट इज सेक्शन बी, जहां पर आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस देखने को मिलता है। इसे आपको पूरी डिटेल में लिखना होता है, जितना आप जानते हैं उतना, क्योंकि यहाँ पर आपको जनरली तीन क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तीन में से कोई भी दो प्रश्न जो आपको अच्छे से आ रहा है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं, और इन दोनों के लिए ही आपको टेन टेन मार्क्स मिलते हैं, यानी ट्वेंटी मार्क्स का हमारा सेक्शन बी भी होता है।
एक और ख़ास बात है, यहाँ पर जब हम लोग इस तरीके का प्रश्न अगर देखें जहाँ पर एक से ज़्यादा हमें मिल रहे हों, उसमें दो या तीन ही आपको एक्सप्लेन करना हो, तो अगर आप आ रहा हो तो आप ज़रूर उसको सॉल्व करें, क्योंकि इसमें नंबर जो है आराम से बढ़ जाते हैं और अच्छे नंबर जो हमें प्राप्त होते हैं। तो पहला प्रश्न हमारा, explain the process of apoptosis, elaborate extrinsic and intrinsic pathway. अब मैं इन सबको डिटेल इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो भी बड़ा हो रहा है, बट आपके पास किसी भी अच्छी बुक से देख करके जो आपके क्लास में आपको पढ़ाया गया वहाँ से नोट से आप इनके आंसर जो है डिटेल में लिखिए। Write a short note on any four of the following urinary tract infection, haemophilia, Parkinson disease, tuberculosis और एस्थमा। ये सभी बीमारियां हैं और ये सभी बीमारियां जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, आपके सिलेबस में ये सब दी हुई हैं, तो इनको जरूर तैयार करिएगा कि इसमें से, इसमें से काफ़ी कुछ आपको पेपर में जरूर मिलेगा। Write in detail the pathophysiology of Parkinson disease, explain the intrinsic and extrinsic pathways. Next एक चीज़ और बहुत ही ज़रूरी चीज़ है कि यहाँ पर जो हम क्वेश्चंस आपको दे रहे थे ऊपर भी काफ़ी सारा, जैसे हमने डिफाइन बोला तो कीमोसेस्टिस काफ़ी चार लिख दिया, इसलिए क्योंकि बहुत सारे सत्रह अठारह पेपर्स देखने के बाद जो चीज़ पूछी गई है आज तक वो सारा मैंने इस पेपर में डालने की कोशिश किया। आपको जब पेपर मिलेगा दो नंबर का तो हो सकता है कि केवल कीमोटैक्सिस पूछे और चीज़ें ना पूछे, इसमें भी दो क्वेश्चंस जोड़ दिया या एक्यूट इन्फ्लामेशन ही एक पूछे। मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपको इस मॉडल पेपर में रख रहा हूँ ताकि आप सिर्फ यही मॉडल पेपर अगर पढ़ के जा रहे हैं तो भी आप पास अच्छे नंबरों से हो जाए, यानी इस, इस पेपर को तो आपको पूरी तरीके से तैयार करके ही जाना चाहिए। अब आइए चलते हैं सेक्शन सी की तरफ। ये होता है हमारा सेक्शन सी, जहाँ पे हमें सात क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, उनमें से कोई पांच जो हमें अच्छे से आ रहा है उसे हम सॉल्व कर सकते हैं। कई बार ये नौ क्वेश्चंस भी हो सकते हैं जिसमें से सात प्रश्न आपको करना हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर टोटल जो मार्क्स हमें मिलते हैं वो ट्वेंटी थर्टी फाइव मार्क्स के मिलता है, यानी ये सेक्शन सी हमारा थर्टी फाइव मार्क्स का होता है। यहाँ पे अभी जैसे मैं सात क्वेश्चन दे रहा हूँ जिसमें से कोई भी पांच क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। सबसे पहला प्रश्न है define acute inflammation, explain the pathogenesis of acute inflammation, add a note on chemical mediators of inflammation. Next is discuss the pathophysiology of atherosclerosis, hypertension and angina. तो इन बीमारियों की Pathophysiology आपको यहाँ पर देनी है। Next explain the different steps involve in the cell injury during hypoxia और इस्कीमिया। ये दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट कंडीशंस हैं जिस सम, जिसमें जो सेल इंजरी होती है उसमें क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व हो रहे हैं वो आपको यहाँ बताना है। Next is define anaemia. Define anaemia अभी हमने डिस्कस किया था। एलोबरेट आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, जो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया उसके बारे में आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। इसके बारे में हम लोगों ने आईपीसी में भी पढ़ा था पिछले फर्स्ट सेमेस्टर में, तो वहाँ से भी आप आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। Give the pathophysiology of epilepsy, explain its various types. Epilepsy क्या होती है और किस कितने प्रकार की होती है उसको आपको यहाँ पे बताना है। Give an account on the pathophysiology of depression, chronic renal failure, cancer and peptic ulcer. यहाँ पे भी देखिए चार हमने चार पांच दे दिया, लेकिन इसमें से एक ही आपको पेपर में मिलता है, बट आपको ये सब सारे तैयार करने चाहिए because they are the important one. Next is explain the pathophysiology of AIDS, congestive heart failure that is C H F and diabetes. Last question of this model question paper is differentiate between rheumatoid and osteoarthritis, sorry, arthritis, explain the pathophysiology of osteoarthritis. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन पेपर।
जो कि Pathophysiology का है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके अंदर रख दिए हुए हैं। अगर ये प्रश्न आप सभी तैयार कर लेते हैं तो मेरी तो ये कहना है कि आपका जो पेपर है या नंबर जो आपके आने वाले हैं बहुत ही अच्छे आने वाले हैं, तो इसीलिए इस पेपर को जरूर तैयार कीजिएगा। अगर आपके कोई प्रश्न हो, क्योंकि हमने इस पूरे Pathophysiology पे वीडियोस तो बनाए नहीं थे, इसलिए मेरे पास इसकी कोई प्लेलिस्ट नहीं है कि मैं आपको दे पाऊँ दे पाऊँ, लेकिन हम लोगों ने मॉडल को सॉरी MCQs इसके ऊपर पूरा तैयार किया था पाँचों यूनिट का, वो आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, वो आप ज़रूर देख सकते हैं ताकि आपके एक या दो नंबर वाले जो क्वेश्चन हैं वो ज़्यादातर सॉल्व हो जाए। उसमें एक्सप्लेनेशन के साथ दिया गया था। प्लस आ, क्या नाम है, कोई भी अच्छी बुक या अपनी जो क्लास नोट्स हैं जो आपके टीचर्स ने आपको दे रखे हैं उसकी सहायता से आप लोग इन सभी प्रश्नों के उत्तर को जरूर लिखें। एक कॉपी बनाइए जहां पे इन Model Question Paper में जो भी क्वेश्चंस हमने दिए हैं इन सभी प्रश्नों को आपको कितना लिखना है, आपके हिसाब से आप कितना एग्जाम में अगर आता है ये प्रश्न आप कितना लिखेंगे उसके हिसाब से वहाँ पर नोट करिए, पढ़ करके नोट करिए, मतलब किसी किताब से सीधे मत छापिए, केवल उसको आप क्या करिए पहले समझिए कि हाँ आपको ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का इतना आंसर बनता है, उसको पढ़िए, याद करिए, दो या तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन एक दिन में सॉल्व करिए, उसको नोट डाउन करिए। इससे आपका एग्जाम की भी तैयारी हो जाएगी, साथ ही साथ वो प्रश्न आपका हमेशा के लिए तैयार हो जाएगा और आप उसको लिख के भी देखते हैं तो लिख करके देखने में सबसे अच्छे से याद हो जाता है। तो इसका आप लोग जरूर पालन करें। बाकी आपके कोई प्रश्न हो, कोई आपके सजेशंस हो, कोई आपकी बात हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, उसको आंसर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और देखिए सौरव गांगुली हमारे दादा जिनका जन्मदिन भी आज है, वो आपसे क्या कह रहे हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.